देखो बहुत आनद लगेगा मेरा आशिरवाद हमेशा तुम लोगे साथ है जो आजकल हम लोग सहेज जोग जो अपको साधना कमार्ग में ले जा रहे हैं, इसका नाम सहेज जोग, आता बहुत ही सहेज है, इसे क्रिया जोग भी कहा जाता है। आप लोगो कई फोटोग्राफ उमने इन चुमें भी जायतल से पुर्शिजाज तक जो हम चाहते हैं, आप लोग उसको धैन से परो, देखो, जानो, हमारा शरीर में 72,000 नारिया, है तो सारे 3,000,000 नारिया, चेतना, जो हमें अपने आपके अवगून के कारण, उनको मार देत हैं, उनको जिव इतने अप्षोरते, उनको अखादे नहीं देते हैं, तो उनको कमजूर बना के रख देते हैं, तो वो नारिया, वो चेतना हमारा शरीर में होते हो भी हमारे दे काम नहीं करते हैं, सोला कला होता है, हैवान स्री कृष्णो सोला कला में जनम लिये थे, वो इच्छाधारी पूरुष, जिसको सारे तीन लाग नारिया जग जाएगा, वो इच्छाधारी बन जाता है, वो जो इच्छा करता है, वो ही होने लग जाता है, जो कामना उसको मन में आता हो, वो ही मिल्क उनका काम्रा मात्री इस संक्राइब में सब कुछ बजल जाते हैं वो चाहे आबी बारश हो जाए, वो चाहे आबी धूप आजाए, दूप आजाए, और आन lle आ-जाएगगी कुछ संक्रा के आमारा पास उपलबदिया है जो हमारा प्रयेजन है जीवन बढ़ में जीवन के लिए सब एक में पर पास सकते हैं क्योंकि उसका इच्छा है सकल इच्छा सर्वमंगल मंगले श्री इचर बहात तशादियों जो शीव रुद्रा अमारा शेर में आपने बड़ा बड़ा फोटो में बेज़ें उसमें देखा आपने सब में शीव रुद्रा कहा गया हूँ ब्रह्मा भी है तो उनको रुद्रा कहा गया हूँ नारायन भी है उनको भी रुद्रा कहा गया तो तो आइय तो आद्याधितोर इन नाम से बुलायाा जाता है तो शाकीजातत सरसौतिक में इन सबकर अर्थ ही है ठाकिने शाकिने मतलब गुरबर चीज नहीं है, इनका और नम से पुकारा जाते हैं। तो हमारे शिर में तला तल आज अभी अभी आपको पोटो मिला होगा, एक रिशी मुनी ख़रा है। उनका पहर के नीचे से देखो, जो पहर के तल से उसमें उनका तला तल, तल, तला तल, एक दम पहर से लेके गुटना तल, तला तल, उसके बाद सब यहां से लेके, मुलाधार से लेके उपर तक साथ भूबन, और अभी और फोटो आपको मिलेंगे, तीन लख चेतना है, सारे इस से आल पहलया एक चेतना बन जाता है, तो एक सिस्टम चलता है और टीक है गतले है के तो अधारिय नारियस बामार डालते हैं। खातने गुन slider शोने का जगने का समय से सब काम करने के कारण इस जो गिक ट्रिएम बन्द हो जाता 5 बहुतीक क्रिया होने लगता जो अपुडिक स्वाज़ई गृतिक जो आजकर सादेग से लिए जाते हो कितना बज़े खाना काते हो रात के दू बज़े, तीव बज़े, धाई बज़े, मीट, मास, मसाला, पसाला, खटा, नीठा, सब खाते हो, लेकिन रात का भोजन में ऐसा नहीं होना चाहिए, यह तामसिक बन जाता है, ओ तामसिक खाना आपको जाके निरगुना को सिरिका तो ऐसे ही हम लोग गून अब गून बिचार नहीं करती है, गून का तो बहुत बिचार होता है, और गून उसे ही हमारा अंदर आधार बनता है, ऐसा आप सबस्ते कि हमें एक मिशीन बनाओ, वो चाइना टाइप का नहीं, चाइना का मिशीन मतलब आप 200 रुपे से घर में आप सबस्ते कि लाएं, वहां तो चल रहा था, और गड़ के अंदर आए, तो नहीं चलता, 200 रुपे भी गया, आप सबस्ते कि अब गया, चलानी, अब सबस्ता मेरा जर्मन जैसा, जर्मनी में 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 बना मिशीन बने, तो बहुत साल चलेगा, एसे हमारा अंदर भी त अंदर का जुद्ध चलता है, तो जैसा खाद, जैसा दिष्ट गड़, जैसा बातावर में हम रहते हैं, तो हमारे अंदर का जै नारी या जो है न, सुकर जाते हैं, मुर जाते हैं, और उस में से 10,000-15,000 मुश्कियों में काम करते हैं, तो उस बहाने थोड़ा बहुत हम प अधियाचार करके न oversee हम उनको उत्याचार करके गुदा देते, और सकाम भाभी जो गुरु लोग है जो अनित्यानदर लोग है जो प्रमानदर्शन सर्फ गुरु लोग है इसको जगा करके आपने को समय को बचा कये लंबा कर लेते हैं, कुमख Vedra के प्रमायम कर के, आप क्रिया जो इतना कठिन है, क्रिया जो इतना गुया है कि कोई गुरु बताना नहीं चाहते हैं, आप किसी गुरु को भी पूछे, वो आधा अधुरा बता के छोड़ देंगे, पुरा गुरु नहीं देते हैं, प्रनायम तक ठीक से नहीं सिखाते हैं, तो बहुत गुरु जब तक उनको आप लोगों उवजये धन होते हूँ, आप आप एक आलमारी घन होते हो, तिजोरी घन करिते हो, पता ही बेंक में रखते हो, लॉकर में रखते हो वो गक्री चुपाते रहते हो, तो आप अपने धन को, जो कमाया DHन जिसको कोई औगात नहीं है, जो आज करन रहिसे नहीं लेगी लक्षमी के सरोप है, उसको तो अप छुपाते फिरते हुई. लेकिन जो आपको घितर का नीटा जब ग्याया ना आपको क्लिया प्रक्लिया है, तो बहुत महिंगा है, उसको कोई दाम ही नहीं दे सकता है, लेकिन आप उनको कोई बताए, तो अप समझते नहीं हो, बता है तो समय को ठीक से लेते नहीं हो, मुझे बहुत बुरा लगा, सॉरी, मैं कभी इतना गुसा नहीं करती थी, उस दिन मुझे बहुत दूख हुआ कि मेरे ही शिश्च, मेरे ही बच्ची, जिसको मैं कुछ सिखाना चाहते, वो बच्चे इसको इस तरह से हलका धंग से लेकि इसको निचा कर देता है, ये गुन है बिटा, गैन है, इस सरस्वती है, ये जल्दी किसे में कृपा नहीं करते हैं, लक्ष्मी कभी भी किरपा करेगा, लक्ष्मी तो जमदर भी कमा लेगा, निचल को लोग भी कमा लेगा, मस्दूर भी कमा लेगा, और राजा भी कमा लेता है, लक्ष्मी किसे में बैठे नहीं रेती है, एक दिन बैती है, दूसरा दिन भाग भी जाती है, लक्ष्मी चंच रहता है कि गुरु श्वंक सरस्थिकर गुद में रहते हैं। तो बच्चे आप लोग इसे ने भी आपने बच्चों ने मेरा बोला ये बात और मैं सुना ये बात मुझे दूख लगा था मैं डाटा कि क्यों ऐसा बोलते हूं। तुम्हे पसंड नही है तुम चल जाओ, तुम्हे शिखना नहीं है तुम ठोड़नों लेकि-एससा नहीं बोलो, क्योंकि मैं नहीं बोल रही हूं, ये मेरा सब्चक नहीं है। कि मेरा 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 में इशुर ने गया, इंसान के लिए, रिध दिमान और गयान इग लोगोंको लिए सब्जेक्ट दिया है। वि शिद्धर नहुदं सरजवती झी लो गुरुमा राज थे Northidente का, बहुत क्रुदी थी और उनको इस सब ग्यान, उन ग्यान गंट के वो थे, उनको पास ग्यान अपार बंडार ग्यान के थे, कभी-कभी प्रदेशन करते रहते थे, और कभी कोई कहने से भी नहीं करते थे, निका देजे बावा, अब ने, आज समाई नहीं है, जब हम यह होगा तिक दिखा देंगे तो बावा ऐसा थे, तो वो दबा के रहते हैं, सब ग्यान सब के लिए नहीं है, सब हमेशे बावा यह बात कहते थे, हमारा गुरु मारांज भी कहते थे, पात्र विचार करके बुस्तु डाओ, उसमें दे दो, पात्रों, समझ लो पात्रों को क्या है, अगर तुमारा पात्रों के लिए अच्छा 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 पात्रों के देखो अब इतना नारी आपका है, फोटो में देखा, बहतरा जान नारी है, थारतीन लाग सेतना हैं, आपका शिरिप में, तला तल, साथ, तला तल, तला है, सब्त भुबन, यह जो चक्र है इसे भुबन कहते हैं, सब्त भुबन है, अंत में आपका सरसा बज़रा है, तिन परवत है, अब मेरु परवत का अपको दिखाएंगे, तो जो लोग परवत आ रहो ही नहीं होता है, तो मैं तो परवत में चलना नहीं आता है, उसको परवत में लिया जाएंगे, तो परवत आ रहे होगो तो तर्टर करते चल जाएगा, जो परवत में नहीं चलता है, तो जोपा मैं आपको भीतर ले जाता हूं अंतर, तो मैं तो सौटकाट से लेता हूं, आप लोगो सीधा मुलदा से लेकर अभी आपको सब कुछ मिलेंगा अस्ता सदीख में को, रंग कहा है कैसा है कि सबस्ता में, प्रत्रिक मनश्यक अंतर रन आए, तभी तो रंगिला है, प्रत्रिक मनश्यक का मन में रंग है, तभी तो रंगिला है, वो रंग क्या है, इसले रंग क्या है, जो चक्रों में है, जो भुवन हमारा अंदर सब तो भुवन है, ये चक्र है, इन चक्रों में एक एक चक्र का रंग है, आपने, देखाओगा मिरे फोटो बेजा है, पर बहान होगा तो तिक चक्र का आपको बस बराबरा करके मेरे में जा प्रिंट निकाल के ओ देखिया आप लोग अच्छी तरे से चक्र का रंग होगा पर तिक चक्र करके जिसा अगनी का रंग नील भी है पानी का रंग भी है जहां अगनी होगा तहां पानी होगा क्योंकि तहा जब हम लोग सच्मुच साधना करने बैठेंगे, अभी तब लोगो मैं मा जैसा बच्चो भी स्कूल गया नहीं ना सरी में बढ़ती करना है, मा बैठे बैठे बच्चो गया तो देखो बेटा इस ट्राइंगुलर है, इस स्क्वेर है, इस देखो आ है, यह ज़िए भी आप लोग का अनन तो आप लोग का आना है, जो बच्ची पढ़ने वाला बच्चा निकलता है, पहला कि किताब जब उनका हाथ में आता है, उनका देखता है, जो दुष्टू बच्चा होता है, किताब को राग के खेलने लग जाता है, तो मेरा बच्चा नहीं होना तब ही जाकि मैं दूंगा तो आप लोगे, तो आपको हाथ से गिर ने जाएंगे, आपको पास राएगा, शुरवशित राएगा, तो आप लोग इन जो फोटोग्राफ को देखा, समझा कितना कठीन चीज है, अपने फोटोग्राफ को देखा कुछ, जो भेज रहा हूं दो दिन से मैंने, तो को समझ पा रहे है कुछ, तो आप खुद को अंदर जाना पड़ेगा, तो मैं आपको मा है ना, हाथ पकर के लेके जा रहा है, लेकिन एक दिन इस जटा जंगल में आपको कुछ जाना है, तो क्या आप इस जटा जंगल के अंदर जार सकोगे, इस जटा ज जंगल है बताई? महां जंगल है? महां जंगल है? भारुन है यह नारियों का रणडने है चेतनाओ का रणडने है काम बसना का रण obtain पताने कुछ का больनी है परवध है, जल है, अग्नी है, वाय्योओ नहीं है स्अब कुछी सिम्है पें देखो, यह मुलादार है, यहाँ आइशर्ज है, सौर्ण बढ़ना है, ऐसा है, ऐसा, पिर सेकें ने जाएं, स्वादिष्ठन है, विष्णु लोग है, विष्णु लोग में, विष्णु वगवान क्या देता है, जीवन रूप, प्रान रूप ए सब है, वहाँ एक के आपको चलना नहीं आएगा, तो अब तो उस्तर नहीं जा सकते हो ना, तो हम जब तक एक एक पैर पकड़ पकड़ कर सिखाएंगे तब है जा पाओगी, तो एक भी क्लास मिश करते हो, एक भी कथा मेरा मिश करते हो, तो मैं तो भी दुबार आति बारा बोल दीती हूँ, लेक आपको फोटो देके, ठीवी देके समझा रहा हूँ, जिसन से मैंने पूरा, 16, 16, 16, 22 मिन लेके जाओँगा, तब तो मैं दुबारा नहीं बोल सकता, यह बोलते रह जाओँगा, फिर आप रुक्सी की नहीं पाओगे, हर कदम में आगे चलना है, हर कदम में आगे चलना है, तब ही कुछ पाना है, क्योंकि आपका आगे नवा है, नया है, हर बस्तु है, पीछे तब देख चुक है, चोरा है, चोरा हूए को तो लेना नहीं हमको, जो अभी चाहिए उसको तरफ दोड़ना है, तो इसलिए मैं आज आप लोगों को से बात करने के लिए, मिशेशकर मै महारेसी पातानजली, जिन्होंने इस साधकुंतर निशाधना का नीध आए उनोंने जो सब प्राणियों के लिये दिया, लेकिन इस बतात प्रानि के लिए ने होती हुए भी, मैं भी जानती हूँ कि अग जिसने योगी उचाटन इसको हुआ ऐसा बात बोला उसे उचाटन लेकिन यह आप समझो, सबको लेने का बस्तू भी तो नहीं है ना, सबको हर चीज अच्छा भी नहीं लगते, तो अब इसे आप लोग एक एक करके ध्यान लगाओ, इस फोटोग्राफ के उपर, पहले आप तला तल, देखिए रिशी मुनी जो ख़रा है, उनको पैर के पाच तला तल दिख रहा है, दिख रहा है, वो फोटो देखा था आप लोग ने, पैर के नीचे से लेके भूटना तक और यहां तक उनका कितना तल अतल है, अतल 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 दोनों है, उसके बाद आपको नाभी के पास सब्त भूवन है, वो पीट में मेरू पर बताएंगे, सब् कहा है, अमारा शरीर के अंदर, जो ब्रमान में है, अम लोग का, सब कुछ अमारा शरीर के अंदर है, और आपको मेरे साथ उन जगों में जाना है, उन जगों सम्झा आपको चलाएंगे, तो अब पैर जए निया निया चलो कि जब गावलुक्तिरत में जाते हो, अपनोग पेर का हलत क्या होता है? एसे ही तो, kundalini saadhanabhi, वही है, वहाँ सुक्सम शरीर, तुमारा आत्मा, वो छोटा सा जो आत्मा जो बार बार जनम लेता है, शरीर तो बार बार जनम नहें लेता, शरीर ए जनम जो आया, नामधारी शरीर, जो आया, इस दिसमाने जनम दिया, इस दिन आयूख खतम होगा, मढ़ जाएंगे, उसका आगम में दे देंगे, पंचतर तो पंचतर तत्माय में चलेगा, तुम बाहर निकल के चले जाओगे, दुबार जनम लोगे, दुसरा शरीर ने क्या जगो, दुसरा काया में चले है, सबसे कटोर नो मेने का सजाँ होता है प्रानी के लिए, समझ लिजे, कि उसको जोग अवस्ता में रखा जाता है, अब बताया जाता पहले, कि पानी के अंदर रखा जाता है, नैन को बंद करके प्रकाश को स्मरन कराया जाता है, मूँ को बंद करके शब्द को गवाया मैं मैं नौ दिन कैसे आप रहते हैं नो म में नो दिन . ना ना गरेंगे में हुद्टा जसे richtige लिए जाता है यूग वश्ता में यग वस्ता हैं आप अब खुले हैं निले मुहार से आप उन्होंसीतो मुद्ग मुझे से हुने कुछ नहीं कर सकते हूँ जो खाना देगा खाना पड़ेगा जित disrupt , जयसे को आपि आपर उमाही करेंगा रूह होय दो करना पड़ेगा अपने अप कुछ नहीं कैद ओप कुछ नहीं कर, जिस हमें सब आप कुछ ग्रां करके उसे पेटें वेटे, वेटे, सब शीक्षा गुरेन करती हो, बाहर आते हो, उसको बढ़ा करते हो करती हो, तो ये साधना, कुदूले नी साधना, प्रिया साधना, जिसको सहज बताया गया है, जान के सहज किया गया है, ताकि कुछ लोग कुछ तुछ सेखे, तो मैं उपिछले 30 परस, दु तेप्लमी एकमला प्रशार भी हो रीवें मैंने नियूा का सीति हैं जरो यह सीदों से बीसक बैला को अछिछे क्रवा, को क्हाँ सुझार क सोब्सार करते हैं कि उपर जानी हो, कि अच्छा जीवन जाया इमानने नेक्स जानाद मेलगा जीवन मक्नाद कर हो तुम अच्छा इंसान बनो, इश्वर करो, सेवा करो, बगवति का सेवा करो, और अच्छे लोग में जनम लो, इस सब कुछ मेरा चिश्टा आप ही लोगों के लिए है, मेरे लिए नहीं, मैं तो, मैं जाती आती रहती हूँ, मेरा तो रास्ता कुला है, जो एक बार जाता है, अबर आप एक दिन कोई जागा चले जाओगे, तो दस बर भी जा सकता हूँ, तो मैं तो जा चुके जाती रहती हूँ, जो जाने पारे, उनको में खीच रही हूँ, तो आओ, संक्सर में धन, लक्ष्मी सब कुछ नहीं है, संक्सर में ऐश्वार, ये सब कुछ नहीं है, सं करना, सिखना, उसको अनुभव करके उस रस्ते में चलना सब से कठीन होता है, मैं तो कहते हैं, एक दिन आप लोग, एक एक दिन आप लोग कि चिष्टा करो, कि आज मैं जूट नहीं हूँ लूँगा, एक दिन, देखिए शाम तक आपको अपका हड़त क्या हो जाएगा, आप उसको मानने सकते हैं, अब लोग बातों में इतने चोटे-चोटे जूट के साथ, जीवन को बान देते हैं, वो चोटे जूट बढ़ा हो जाता है, फिर दूसर जिन और बढ़ा हो जाता है, फिर आप उसी केरे में रह जाते हैं, इस किसम सत्त को पालन करने के लिए नारियों के लिए बोला दे कि दिशा है इनका, कौन-कौन दिशा में इक ऐसा कर गईगी, यह नारिया है, हम दक्षी में जाएंगे तो वहां कर आला का पावा परिभावर होगा, हम पूरब में जाएगा, तो सुल्य बगमान है उसको आला होगा, उत्तर में जाएगा तो अल आपके अंदर से हमें पास करना हो, तो जाना होता है, तभी आप ग्यानी बनोगी, तभी गुनी बनोगी, तभी आपके अंदर सुधत आएगे, सुध्ध सुधी बोलेके इक बहुत बड़ा चप्टर है जोग में, कि जब वारोगे तो अलगे का रहे बापरे क्या है, कि गलत है तो अपना प्चू जाएगे, सत्य को निवाना, सत्य को पालन करना भी एक साधना है, साधू मतलब जो सत्य को पालन करता है, संगसारी को साधू का आ जाता है, सन्यासी दुस्य होता है जो ब्रमचज्य को पालन करता है, तो इन सब को पीछे नियम है, कारून है, स साधना शुरू करेंगे, यात्वा शुरू करेंगे, इसलिए कहता हूँ, आप मैप में, जैसा हम लोग अंजन अमरिका में जाते हैं, यूरोप जाते हैं, तो वहाना एक ओ दे देता है, तो गाइड मैप दे देता है, हम का यह एरपोर्ट से यहां निकलेंगे, इस रास्ता स यहां जाएक उरगर को पहुचेंगे, तो यह आपको गाइड लाइन, हम लोग ए मैप देया है, इस मैप को अच्छी तरह से देखो सारा को, अभी बहुत कुछ मिलेंगे अभी, एक बाद ध्यान से देख के, समझ के, इनको कंठस्ट कर लो, कि हम को यहां से घर के यहां से पर बिली आके अपने घर जाएंगे, यह सब कुछ, दिखिए भगवान इस सा सुन्दर सिस्टेम मनाया, हमेशे करता है दो दर्वाजे, घर का अंदर जब तक दो दिज मकाने, दो दर्वाजा नहीं होता, असुद मकान होता है, तो घुसते हो निकलने पाते हो, असुद है इसलिए अमरा नाक दो है, आनक दो है, कान दो है, यह एक जाने एक से निकलना होता है, सिस्टम होता है, तो सबसे पहले जिस घर में गुसते हो, वहां निकलने के रस्ता सोच हो, निदो अंकों कहां सी, तो ट्रैप हो जाओगे, तो मर जाओगे, पस जाओगे, इसलिए निकलने से पहले, घुशने से पहले निकलने के रास्ता देखना है, इसलिए मैं पापको दिया है, मैं पैर कुछ नहीं है, कि अमरा शिरिर में इतनी नदिया है, इतनी नदिया है बाता है, नहीं नारिया है, सब अंदर दौर रहा है. हम जल रसता से जाएंगे, या बायू रसता से जाएंगे या मैदन से जाएंगे इसमें आप को चूज करना रहता है to गुरु वैसी रस्ता से अब को लेखे जाएंगे वैसी अपकुल रस्ता से ले जाओंगी फिर भी आपको भी चॉइस रहता ही है, कि बखेले साधना करने बैटोगे, तो अपने रास्ता से भी जा सकते हूँ, अपने रास्ता से जाने से आपको रास्ता मालूम होगा, जैसे आपको मैं अमारा पास पवन बेटा आता है, पवन लाल जी, पर शुरू शुरू में आते तो उसको रास्ता मालूम नहीं होता था, मैंने का क्या करोगे, तु मेरे यहां से निकलो, जाओ, डाया जाओ, ऐसा जाओ, ऐसा करके, जो मादा इंट्रनेशल स्कूरू से ऐसा बाहर निकल कि सिरत सब्दन होता हूँ, तो अपने घर जाओ, तो हमने एक रास्ता उसको बता जो करस्ता उसको अच्छा लगता, जो उसको मन अच्छा रहता है, तो उसको मन अच्छा रहता है, तो उसको मन खराब होता हूँ, जो उसको मन खराब होता हूँ, जो जो मन खराब होना से, कोई लंबाने चलना चालता हूँ, छुटा चलता हूँ, हैसा चलता है, मारा जाएंगे, आज हम लोग चलो, दो-दस दिन के लिए हिमालय परवत भूमाते हैं, तो उसी मन से जाएंगे, तो रस्ता आप बन जाता है, कई हम जाने के चाहेंगे, तो एक बार हम जाके वापस आ जाते हैं, उस घर को ठीका ना जाते हैं, तो अपने आप बार बार उसी रस् अगर जीवन का उस आसाध को पाल में क्या-क्या experience होता है, वो जानना चाहते हैं, तो आपको कुस दिन-दिन में रस्ता बदलना चाहेंगे, हार दिन एक रस्ता से जाना ने चाहेंगे, तो उस रास्ते दे चलने के लिए आदत भी करना चाहेंगे, कभी बुच्च, कभी न पोच सुन्दत, बखबगी चाहा कभी दम गंदा, काठा पाठा वगर आसता, सब मिलेंगे उसमें से जाना है, साधना इसे होता है, यह experience है आदमी आदमी बनता है, उसको पास सब कुछ चलने का सभाव अब्राज बन जाता है, तो गूरू हमेशे ही चाहते हैं, तो आज तक फोटोग्राफ गया है, इनको एक काम करो, कम सकंब इतना तो बड़ा बना लोगे, कि जैने बले, फूर भाई को तो जिनो, फूर भाई 6 का पोटो बनाओ, तो कि आपको लिखाई देगा, कहां कहां आमने बताया, फिर देख देखे, अपने अंदर आँख बंद करके न, आ अब इतना सुन्दर रंगवंग देख रहा है, जिसे आप लोगों सिखाया, तो हम लोग आसते आसते कैसे, हम लिफ्ट से भी जा सकते हैं, हम तक हम इसी साब को ला रहे थे, तो उपर से भी हम जा सकते हैं, तो बहुत कुछ हो सकता है, इन सब अभी सिखना है आप लोगों मामम्मा ऐसे, नहीं है, ऐसे कहता ना, एक तेर लाइन होता, सब्सक्राइल होता है, हमाम मतलब मै धन्यक्स के अंदर हम लोग गुल मिल जाते हैं। वह हो जाते हैं, अमारा आस्तितालग से नहीं बसता है। तो हम जो जो मा का गोद में बैठते हैं, तो हम मा का जैसे ही बन जाते हैं। और मा गोद में लिखे कि चीज ऐसे हैं। आपने को अमरा अंदर डालके अपने जिश्ची से वो experience कराता है। जो मैं आप लोग बिली कोशिश करता है। इस संदव में मैं आपके छोटा साज जुरूर कता सुनाओंगी। एक गुरु का कता है। एक गुरुजी थे ग्यान अनंजी और उनका अपार ग्यान थे। एक उक्रिया योगी थे। उनका लिक्षा का नम सचिदनन्ध था। उनको गुरुने उनको दिया। जो गुरुने उनको लिक्षा में एक नाम दिया तो उनके मेरा नाम तो Gyaan Anand हमि तो ग्यानन आंद है। यह बाबा, आपने मुझे सचिदनन्ध रखा। तो गुरुने उनका ऐसा बोला, शब्दो एक ही ही बहबार्त एक ही है, स्वात भी एक है, बोलने में फरक हो जाता है, बोलने से कुछ नहीं होता है. तो इनका बारे में मैंने कई बार आगे भी सुनाया आप लोगों को, जहां सिकत आगे एक जगा है, पगवान राम चंद्रा का एक जगस्तान है, जब उन बनवास्काल में गया है, तो उनको अभी गोस्तान है, उनको दोनों शिश्य थे, थार थो बहुत सारे, हमेशा पात्रों देखके, भीचार करके पात्रों में दागते हैं, तो हमेशा गुरु लोगों को एक चीज़ जुरूर देखा, एक थोड़ा दुष्टु बच्चा ले ले डेता, एक अच्छा बच्चा ले ले देता, दुनों को बरा-बर देते हैं, एक समय में देखा जाता है, तो आपको एक था याद होगा कि जब दोनो शिष्य गुरु के साथ आते तो एक शिष्य गुरु का लिए भीक्ष्य अक्ष्य मांग के लाते थे उनको सुचिन अनंग जी जब उनका वहा सन्याश वा तो उनको शिष्य दना नाम हुआ तो उनको दो बस्त्र में रखते थे एक बस्त्रों उसको बीच में चे प्टुक्रा करके आधा पैंटे थे उसी को उपर डाल लेते थे और ज्यादा कुछ में रखते थे पोटली बटल में खास के उपर सुथी थे अपको याद हो गएका था क्यों सुना रहे हो भी बताती हूं तो वारे याद दिला रहे हो अप लोगों को तो उससे जिदन जाता है जाके भीक्षा भीक्षा लाता है तो बच्चों को जिसा गुरु कुल में सब को खिलाते थे उसको दूसरा में एक अर शिष्च थे वो उनका काम था उभीक्षा लाते थे और गू घुरु को खाना बना के किलाती ते बच्चों को गहास का अ जो इशाना थे एक एक हात्य दी बहल की तरए सपाय करके उसको तो ठीक कर रंगते थे थे रहे तो ना लागे की गुरु है भीक्षा लूट को चान चाहिन के बनाते थे, उनको भूमे कंकर ना किए जाए, खाना वैसी यह बनाते थे, देख़-देखके. सेवा करते थे दोनों गुरुकुल में शिक्षा पाये, एक समय आया जाना तो है, कि इसमें एक जनन जाना नहीं चाहता है, एक जनन चल जाना चाहता है, वो राजपड़ीबार की बच्चे, यह जमिजारों को बच्चे जाते थे पढ़ने के लिए, पहले हर बच्चे तो इनको जद्धी जाना था, टो वो तो चला गया, आस्टासे सब बच्चे चला गये, वो थे ब्रामन को, ब्रामन। थे। छोटे उनको सिवा करते थे, अब वो नहीं जाना चाहते है। गुरुजी कहता है नहीं, ओ जाना है। इस भीच्मिय उजु क्या करते थै, जब गुरूजी को सेवा करते थै, और सोंसक्न है क्याते, चेहती कि मैं राजा होता, तो मैं गुरूजी के सोने का था ली देता, 처럼 बाबा खाता, मैं एक चांदी का पंकाज हिलता, और बाबा खाते, बहुत नरूँ मिलता, मैं बाबा के सुनने का कटूडी देता जो बाबा की खाते हां ठूझ रज्डी होता बाबा को। शैण्दी के ग्लास देता जो पानी मां पिने से गृता है। अच्छा लगता, तो जो भी खलाते थे, सेवा करते थे, उसको मन में हमेशा ऐसा गुदता था, बबा को में ऐसा देता, बबा को में ऐसा करता मागू, और जो दूसरा बच्चा था, वो लाके देते थे, तो ग्यूटी मान देते, करके, और जब उसको चत्री लोग 25 बरस के सब चिच्छा देख चलेके अपन वा पास जाती कि उनको राज तत समालना होता, ब्राहमन आगे और पढ़ सकता है जब तक चाल गए, उसको गूरू बनता है आगे चलके, उसको जितना पढ़ सकता है उतना पढ़ते है, उन पुथी पुथी मिलते थे, तो आप और कर दो नहीं तुमको तु जाना है और उध दिन ना तु इस चिंता था बाबा के लिए में के इच्छा गर बनाओं उसमे में ऐसा लगा दूँ इसा कर दूँ नहीं कर दूँ मू कर दूँ अब लोगो को यह दोगा मैं चान के चोटा कर रहा हूं तो अंत में उनको जाने के ल चलते चलते गया मन में हो ही आता गया कि बाबा कह कर रहा है एक पढ़ जाते थे एक पीछे मूर देखे थे बाबा कु दिखाई दे इससे करते शाम तक हो गया वो बूद दूद नहीं जा सका ऐसा जगह में रूग जहां से वो बाबा का उठिया देख सकता है तो तो तब आप बती नहीं जाला एक यकरा उदर में उसको भूख का तरह मैं सुआ तो अचना खाने लगा ओछ अचना खाते खाते उससे तरह मैं क्या करूँ कराए मिंद नहीं जाओंगा और तो पेर में कुछ लगा तो और देख झरने कुछ हरा लेगा तो पैर को पाल जैसा था, मोटा सा, उडिक एक था उठाया तो ऑडर तक आगिया, और खीचा तर बेदा ने तो सोना है, उप अधने लगा उप्रकशनदे लगा, सो बाढ़ने लगया, बाढ़ते बारते में, मोटा हो गया, उप बाढ़ते बाढ़ते लूचण जालते गया, अभ leaning,। जुआ शूखते गए, आस्यास्यास्त है देखा तो आगे होर्ण दुबार पार पे वहीं पर आ गया. आने की करन उनको पेतारा गया हो बाब काड़ो उस तो त्हान कर जार गया उनको जा से होलो गया , उस भासना पोटाड की घाना क्यूदा में। अर्था वह महायोगी थी, तो उनको हमारा अदुष्रियर में सोन जो है, तो इससे अलाजमाने में साधु लोग बनाते थे सोना, तो जहां से वो शुशु जाते थे उससब सोना बनते गए। तो ने के थे लिए बाबाजी, मैं किसके लिए सोना-सोना कर रहा हूं। इनका तो सुचु में सोना इतना है, तो अंदर गया, उसको उठाया, दोया, अब देखे अंदर गया, तो बाबा अंदेरे में सोय परे, कोई बत्ती उत्ती नहीं जलाया अपरे, वो सोना, अब बाबा का पैर का पंज़त के, पैर पाकर के रोने लगा, मुझे छमा करो, क्यों एसा कर रहा है, क्यों रहा है, क्यों बाबा मैंने ऐसा, यह इतना दिन से आपको पास रहा, तो मैंने दिन रहा तेज हो चाँ, लेकिन आपको तो जुरूरत ले, आपको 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 सोय सोना है, आपको सोय कुंदन हो, आपको से सोना बन रहा है, मैं कैसे तुम्हारा जोइन नहीं चिंता किया, तुम्हारा जोइन नहीं चिंता किया, तुम्हारा जोइन नहीं चिंता किया, तुम्हारा जोइन नहीं चेतन्या है, तुम्हारा जोइन नहीं चिंता किया, तुम्हारा जोइन नहीं चिंता किया, तुम्हारा जोइन नहीं चिंता किया कि तो आपका ही बस्तू है. हे Govind, तुम्हें बस्तू, तुम्हें मारपन कर दिया, मैं तुमको जिप्कों क्या दे सकता हूं। च्छ। बाबा ने का आउ तु तु तुरे कुठी आ के बाहर लिए गया, और उन्हेंझे हाथ से, अंकुष मुड्रा से, मैं दानव को, मैं रावन का ससुर जी को गुलाया वो सबसे बर वो थे आर्किटेक्चर थे और विश्यकर्मा जी को गुलाया दोनों को गुलाया और उनको खरा किया सामने और बोला, देखो तो ये प्रानी क्या बनाना चाहते है वो बना दो इसको तक इस तो त्रिप्ती हो जाए तो हो खुश हो गया तो मैं यहां पर ऐसा एक भाउन बनाना चाहता हूं इसमें ऐस ए रहगा, वो रहगा हर सुक सभी तर चीज़ मेरा गुरू ऐसा करेंगे तो पानी मिला सब बताया, ऐसा ऐसा बाबा के लिए में बनाना चाहता हूं में बनाना चाहता हूं में बनाना चाहता हूं बाबा इतना तू नीचे पाहर में चलके जाके नहां तो रामगाट आज भी है वो जहां से सुपर आयो हाते नीचे नहाने के लिए लो इतना दूर जाना पड़ता है नहाने के लिए गुरु आदा कप्रा पैने के जीमन पिताया उसको बड़िय बड़िय कप्रा पैनाया यगा से तो from onnone to onnokene upchat किरिभले में सब कर नुने किया बेचके आप उन्होंने, तुम्हा वो गया मेरे सब बन गया सब भरा रहना थी ऐसा अक्षय पात्र बनो, कभी यहां का चावल खतम ना हूँ, यहां ऐसा अक्षय पात्र बनो, जिसमें दूद कभी न खतम हूँ, मेरा गुरुजी जो अविशन न खाते हैं, उनका दूद कभी न खतम हूँ, हर चीज पूरे रहे, कभी अक्षय रहे, एक करम ना हूँ, तो विष्व कर्मा मैं जी आप जाओ मद्यप्रदेश का उसमें जाके अब मांदत्त कर नाम सुनाओगा जिनका जैसा वरा राजा दानी करना भी नहीं हो पाए थी इसके लिए इसा राज़ भवन बनाओ जिसमें राज करेगा मुपफ दानवा और विष्यकर्मनी मिलके उनके लिए वंधत्त का राज़ भवन बनाया था जो आज भी इस तंक्षा वस्तर में कुछ-कुछ पाया जाता। तो कहता है इतना गगन चुमरने वाले उस आज भवन था। जिस कोई उसके बाद नौचा कोई भवन ने बना। और जो जो उसके बच्चे ने गुरु के लिए मांगा था। उसे पता ने कितनी गुन-जादा गुरु ने देके उरको राजिति लग करके वहां बठा गिया। और बाद में गुरु ने ताजब जाया तीन। और कहता सब तिड़ी बन के उर जाओ। सब तिड़ी बन के उर गया। गाट के बोला। सब चले के फिर वही कुठिया। गुरु वही आदा कप्रा में वही पर अरां से जीवन बिताए। अंदर तो जाते रहे आते रहे। लेकिन उनको इसेवा करते रहे। लेकिन उनका वही सुबह उठके नहाना। किसी गृष्ट के घर के आगे जाके आथ से कहते थे माता भगवती भी चाम देही। जिसने जो दे दिया है सखाना। नद गंगा में पानी पीना और राम नद गंगा में पानी पीना। और उपर आके सुझाना सामको एही उनका जब तक जिया। जो इसका का का इसलिए मैंने सुनाया कि गूरू लोगों कुछ दीन ही सकते आम लगों पहले भी बताये। हम लोग अधी प्रेम कर सकते। कि उनका नाम याद आने से भी रोना है। उनको स्मरन करने से प्रेम अंधर से उतरके बाहर आई। सद्धा हमारा ऐसा बन जाए कि सुर्या कोटी सुर्या समाना है कि मुकट हमारा गुरु का सिर्दे में ऐसा सोच हम लोगो होना ही चाहिए क्योंकि गुरु ही देव है देवता है और सर्वसक्तिवान है तीनो है इसलिए उस गुरु को पाने के बाद उस गुरु को अपमान मत करो कि कि वो सरसोती क्या पूजारी होता है वो देखने के लिए दरिद्र बनके रहते हैं वो दरिद्र नहीं होता तो तुम लोगों को देते कैसे जितना गुरू होता है सब कोई नहीं कैसा तो मेरे गुरू नहीं दिया जैसे भी गुरू है सब कहेगा मेरे गुरू नहीं दि गोचारां से प 피हारा देती हैं शारा देर्ताय ुद्रफव ये उनका आसपास रहते है। गोड़ी चक्र भरहा सब्सक्रा के जब जुए गया नहीं कर सकते। और हम चाहते हैं आप लोगों के जआओ देखो गुलुव किस वय्भब से भादा हिरा गोगा। किस बैबाब से बैचे रहता है, लेकिन एक कपड़ा में बैटा होता है, उपर में कपड़ा नहीं होता है, खादी निचे के तुरा कपड़ा होता है, क्योंकि बस्तरों उनको जुरूरत नहीं है, खादी भी उनको जुरूरत नहीं है, क्योंकि वो अपने में परिपूर्ण ह तो वो सब कुछ हाइबूल का हमें सब कुछ मुनता आए गुरु का दरीत्र मत समझो गुरु को दे के कुछ उसको कभी कोई किसे बहिईएग 있지만 मेरे हो और ने जो सुन ने ओ जो सुनोगे, यूठ्टीव में सुन नहीं हूं ग्यान से आमे अधर जो तदूर कर देता है ग्यान का जो अमेरी होता है उसका बराबर कुछ नहीं होता है लक्ष्मी के अमेरी तो दिखने के लिए होता है एक दिन में लाथ मरकर छोड़ भी जाता है लिकिन ग्यान जिसने पढ़ा लिखाई कर लिया वो जब तक जिवित रहेगा कई जन्मों तक ग्यान उसको पेट में अंदर रहे तो जाता नहीं है बार बार जनम लेता है बार बार एक बार ग्यान को धारन करने के बाद वो ग्यान उसको बार बार मिलता है लिक्षमी आता है बार लिक्षमी जाता है उससे हीमान मत करो, उससे विबान करना पाप होता है. तो बान दत्ता का तो अपने दुसा कारी सुना ही है, उनको पोता उनका बेटा उनने सुना है था, भगवात में उनका कता आता है, मैं अपने किलश में बोल रहा हूए हूँ, यह बगवात कता है freeze तो यह जानो, जो आजकल, जो भी हुआ कुछ दिन में, मैं दुखी थुआ था लेकिन, स्वारी वेटा, हम दुखी नहीं हुए, हमको इस बात के कर्ष्ट हुआ, कि मैं तोते के तरह, आप लोग को समझाता हूं, तोते के तरह, छोटा बच्ची के तरह, गोद मिले के, प्रा COPY मैं पातक यहां के, एक ऐसे बहुत है क्ला हुए, हम भी कैते हैं, पुर्ची होगा यह करते हैं, कि पुर्ण से कोभी चिन है हुआ है, वह हमfindरी कर रहते हैं, कि उसका कौंजी, हमारे गुरु का हाथ में होता है, हमारे पुर्णे का पुर्णी भी हमारे गुरु का हाथ में होता है, हमारे पुर्णे का पुर्णी भी हमारे गुरु का हाथ में होता है, जिस दिन गुरु जब तक ने चाहेगा कुझी कोई और कोई खुल नहीं सकता, कोई चुरा नहीं सकत जब आम उपर जाके हम लोगों को इह होता फला फला आता है, गुरू वकील बन के हमें, उसम दिखाते हैं कि यह सा किया, यह सा किया, कि पुझे उनकी हाथ नहोता है, अच्छा बुरा का, तो ऐसा मत करो, इतना हिंग सा मत करो, इतना नीचे मत चले जाओ, कि खुदी भी ना उट सको, तो कुछ दिन से मैं कष्ट पाया था, इसलिए उस दिन सबसे कष्ट हुआ, मुझे कुछ और बोल तो मुझे दुख नहीं लगता है, लेकिन हम गुरू लोग ज्यान को ही पुझा करते हैं, सरसुती हमारा देवी है, सरसुती हमारा सब कुछ है, और ज्यान के अनन्द लेते हैं, सब गुरू हम अकिले नहीं, पतक गुरू यदि इस ज्यान के मादधा उस से आनन्द लेते हैं, इनको आख्मी क्यो चश्मा होता, और ज्यान का चश्मा होता, उससी ज्यान, सब कुछ देखते भी, भोग भी करते लेते बीया और उसी के अंदर रहते भ को घष्ट मन तू जो शब्दों जिसमें आप लोगों ने जो भी बोला है उसको मैंने निकाल दिया आप इसमें आप हो नहीं तो गलत बात है कि एकदम से गना बखवा इग कुणिली सब्जेक्ट है कुणिली कुणिली के साधना है देवता भी साधना करने के लागाईत हो ज देवता भी इस शरीर को पाने के लिए साधना करते हैं कितना कुछ करके इस शरीर गिरन करते है क्योंगे इस शरीर में आके हम पुन्या कर सकते हैं दान कर सकते हैं साधना कर सकते हैं गुरू को गुरू से मिल सकते हैं और किसे शरीर में हमें दिक्षा नहीं मिलता है खाली गूरुब मनुष्य शरिमें मिलता ते लिए देवता भी मनुष्य बनना पसन करता तो उस-चरीर धारन करने के बद उस-चरीर पाने लिए इतने बस्तु में खुमान जाओ कि बस्तु से बस्तु तुम्हारा लोहा है वो कुछ नहीं करता, जंग लग जाता, जमक खतम हो जाता वो सुना नहीं है, करोरो बरस जमिन के अंदर पड़े रहने से ज़्यादा चमकेगा तो लोहा को ज़्यादा गराओ नहीं, वो जंग लग जाता तो बन के अंदर के दस्वर नता तक उजल, उजल मतलब अंदेरा का दूर करना वो भाब को लाओ, तेजस को लाओ, उशो को जगाओ, जो निद्रा में है तो आज का जो आपके साथ हमारा बात आ रहा, इसमें प्रधा में ही रहा कि आप लोग, जो भी आपको देने, पढ़ने के लिए और देखने के लिए, इसके बाद आप लोग को निद्र में दूगा, उतना ही दूगा जितना आप अंदर जा सके आप उसको हजम कर सको, और उससे अपने लिए उ रस्ता भूम सको जंगल का, जो रस्ता आपको सामने दिया गया है, हम साथ है, रहेंगे, वैसे हमार एह ही इच्छा है कि थोड़ा बूत अपने अंतर को भी जगाओ, अंतर जागरिती लाओ, अं अमना आज ज्यादा नहीं बोलना था, थोड़ा ही बोलना था, कल कर दिन भी में थोड़ा साधना शूरू कराना चाहता हूं, अगर आप लोग प्रस्तित होंगे तो, लेकिन बीज-बीज में मैं पूछूँगे सब, आपने नारिया कौन दिशाओं में है, कौन सा नारिया तो ओच्छोटा है, उसका बड़ा कर लो, देख सकते हूँ, नारिया जो बेटे हुआ, कुल कुंडलमी, सब भूबन और तलातल के साथ, जो शरीर है, उसमें हमारे क्या-क्या भाब है, कैसा-कैसा है, कौन दिशा में जाने से कैसा होता है, यस सब कुछ थोड़ा-थोड़ अधिशा हमारा बीच में क्यों है तस दिशा तो आकाश में है जो लोग गुरह नक्षत रहे लोग पहारा कर रहे है फिर अंदर भी तो है अंदर का किसा वस्ता में है तो इस सब कुछ अब जानो थीक है आज हमारा आशिरबाद आप लोग खुश रहो खुशल रहो आप तो वोग Gore cinema को चेटाय काम लुक सोय परे हो चेतो जांग मचंदर जांग आर सो सबको चांगना गafter मतलब चेताय चेत ना मतलब ऊन्तες καईतना होता है जितना को शाता है बर लुकम आघीक सकते हैं अग के डृसिर उससे देखने के बाद हम लोग को जीवन कितने सुदर हो जाता है। तो रात में निदर आच्छा है, तुरह साधना करते रहना, जो यहां तक मैंने छोड़ा, उहसे रहो, जो अब को जहां पर छोड़ा आपको जहां पर छोड़ाओं कल से, आपको अब को अनुबभ कर लो, कल से एकदम फीर से आपको तला-तल से शूरू करेंगे, पहरे कर नी अभी मैंने अब लोगों भीश में से ले गया तो पता ही नहीं लगा इतना तो खुश हो बैचे हरी नारायम, हरी ओम तस्त, जै गुरू स्री गुरू जै गुरू जै गुरू